बिहार के नियोजित शिक्षकों को 15% वेतन वृद्धि का लाभ जनवरी महीने से मिलना शुरू हो जाएगा। वेतन निर्धारण यानी पे फिक्सेशन का कार्य अभी जारी है। आपको बता दें कि 3 जनवरी तक देख सकेंगे अपने संशोधित वेतन को। अभी पे स्लिप भरने का काम जारी है, वेतन निर्धारण करने का काम जारी है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad. शिक्षकों के लिए हमेशा Magadh Samvaad खबर लाने की कोशिश करता रहा है हर समय, चाहे आपका आंदोलन हो या वेतन संबंधित बातें हो या अन्य काम हो, आपको बताने का काम किया है। तो अगर अब तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए, नियोजित शिक्षकों के 15% वेतन वृद्धि का लाभ जनवरी महीने से देने की बात शिक्षा विभाग बिहार सरकार के द्वारा किया जा रहा है। हालांकि एक तरफ बिहार के नियोजित शिक्षक संगठन के नेताओं का कहना है, कुछ नेता का कहना है कि अगर दिसंबर महीने के वेतन के साथ में 15% वेतन वृद्धि का लाभ नहीं मिला तो इंटर परीक्षा को हम लोग बाधित करेंगे, इंटर परीक्षा में हम लोग को भाग नहीं लेंगे। लेकिन सरकार की ओर से कहा जा रहा है कि निश्चित तौर पर जनवरी महीने के वेतन के साथ में नए वेतन निर्धारण के साथ उनका वेतन मिलेगा। इसमें आपको बता दें कि 3 जनवरी तक अपने संशोधित वेतन को बिहार के नियोजित शिक्षक देख पाएंगे। क्या बातें हैं, तमाम चीजों को हम बताएंगे। शिक्षा विभाग अब बिल्कुल तैयार है। शिक्षा मंत्री का भी इस पर बयान आया है कि निश्चित तौर पर जनवरी महीने से शिक्षकों को संशोधित वेतन मिलेगा। पंचायत और नगर निकायों में लगभग 3.5 लाख से भी ज्यादा शिक्षकों को 15% वेतन वृद्धि के बाद संशोधित वेतन का निर्धारण जनवरी में हो जाएगा। शिक्षक 3 से 7 जनवरी तक अपना संशोधित वेतन देख सकेंगे, <clears throat> अपना वेतन संशोधित वेतन देख सकेंगे। वेतन निर्धारण संबंधित शिकायत शिक्षक डीईओ कार्यालय कर सकेंगे। और जब संशोधित वेतन को आप 3 तारीख से 7 जनवरी तक देख सकिएगा, तो अगर उसमें कोई दिक्कत होगा, त्रुटि होगा, तो उसकी शिकायत अपने संबंधित जिले के डीईओ साहब यानी जिला शिक्षा पदाधिकारी के समक्ष आपको करना होगा और फिर उसमें सुधार संभव होगा। और उसके बाद जब संशोधन हो जाएगा तो उसके बाद 10 जनवरी को, जस्ट 10 जनवरी से कह सकते हैं कि 10 जनवरी से स्कूल के लाइन लॉगिन से मेधा सॉफ्ट के माध्यम से पे स्लिप डाउनलोड कर, यानी कहने का मतलब है कि आप जिस विद्यालय में हैं उस विद्यालय में 10 जनवरी से उस विद्यालय को लॉगिन कर मेधा सॉफ्ट के माध्यम से पे स्लिप डाउनलोड कर संबंधित शिक्षक उसका संशोधन भी देख सकते हैं। पे स्लिप 2 प्रति में तैयार होगा। इस संबंध में विशेष सचिव सह माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने गुरुवार को सभी डीईओ को पत्र भेज दिया है। यानी कि इसमें सारा चीज दिया हुआ है। वेतन निर्धारण की प्रक्रिया भी शुरू है और जब तक वेतन निर्धारण नहीं होगा तब तक वेतन नहीं मिल पाएगा। और विभाग का मानना है कि जनवरी के वेतन के साथ में नए पंद्रह प्रतिशत जो वेतन निर्धारण होगा उसका लाभ शिक्षकों को मिलना शुरू हो जाएगा। हालांकि इस पहले जो 2015 में जो वेतन निर्धारण किया गया था उसमें काफ़ी भागदौड़ शिक्षकों को करनी पड़ी थी, तो शिक्षा विभाग इसको और आसान बनाना चाहे कि इस तरह से अगर हम जिला स्तर पर ही उसको काम करवाएं तो निश्चित तौर पर शिक्षकों को ज़्यादा भागदौड़ करना नहीं पड़े। कई जिलों से शिकायत मिलती रही है कि शिक्षकों के वेतन निर्धारण में बहुत तरह का शोषण दोहन होने का बात आई आती रहती है। इन तमाम चीज़ों को शिक्षा विभाग ने आकलन कर और कुछ इसमें संशोधन करते हुए शिक्षकों को भागदौड़ और परेशानी का सामना नहीं करना पड़े, इसके लिए इस तरह की व्यवस्था की गई है, जो शायद आप अभी कर रहे होंगे। पे फिक्सेशन के लिए कागजात तैयार कर रहे होंगे, सॉफ्ट कॉपी हार्ड कॉपी जो बनाया गया है उसको आप संशोधित करके डाल रहे होंगे, जिला तक पहुंचाने का काम आपका चल रहा होगा। तो निश्चित तौर पर बिहार शिक्षा विभाग का मानना है कि जनवरी के वेतन के साथ बिहार के नियोजित शिक्षकों का नया वेतन निर्धारण के पश्चात जनवरी के वेतन के साथ बढ़ा हुआ वेतन का लाभ मिलेगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।